एक बेहत परिशान करने वाली घटना में चांगलंग जिले के बोर्डुमशा में जे एन बी में एक कंबी रेकिंग की घटना की सुचना मिली है। रिपोर्ट के अनुसार मंगलवार की शुबर स्कूल के लरकों ने होस्टेल में सीनिर स्टूडेंस द्वारा 15 से अधिक चातरों पर गिनोने दंग से हमला किया गया। यह हमला कटित तोर पर क्लास 11 के स्टूडेंस के एक ग्रूप द्वारा किया गया था, जिन्होंने अपने क्लास 8 के जूनियर स्टूडेंस को निशाना बनाया, जिससे उन्हें सारे रिक नुकसान और मांसिक चोर पहुचा, इस हिंसक गटना ने पेरेंस और व्यापक समुद में आक्रोस पेदा कर दिया है, जो ततकाल, कारवाई और जवाबदेही की मांग कर रहे हैं, इस तरह की घटनाएपूरे छेत्र में, शेस्निक स्थानों में चिंताजनगरूप से बार बार हो रही है, पिछले साल इटानगर में सांगेलादेन स्पोर्ट्स अकेडेमी में इस तरह की हिंसक वैवार की सूचना मिली थी, खत और जाज अपरादियों के लिए सक्थ दन और वविश्य में चात्रों को इस तरह के घटनाओं से बचने के लिए निवारक उपायों को बराने की मांग बर रही है, आज जैसे की बर्दुमसा जेन भी में, क्लास 8 के बच् बच्चों ने बहुत टॉर्चर किया, और ये आश्चर की बात है कि हमारे जो वहां के टीचर्स हैं, उन्हें पता ही नहीं चलता है, इतनी बुरी तरह से उनको टॉर्चर किया है, कि अमरूत का जो है डंडा लेते हुए ये बच्चों ने सीनियर ने किया है, क्लास 8 के बच्चों को, एक बात तो यहां कहना पड़ेगा, कि हमारे जो इस्कूल के अथोर्टी है, क्या कर रहे हैं वो, दूसरी बात, ये आज एक मास जो है अत्यचार होने के कारणी आज ये हाइलाइट में हुआ है, और ये छोटी मोटी घटना है तो वहां होती रहती है, तो मै मैं चाहूंगा कि जिन बच्चों ने ये किया है, क्लास 11 के पांच बच्चों ने, उनको स्कूल से तुरन ट्रांसपर सर्टिफिकेट पीची दे के उनको बाहर निकालना है, सबसे पहली बात, क्योंकि अगर उनको सस्पेंशन करके एक महने, दो महने के लिए सस्पेंशन क करते हैं तो उनका जो है यह इरादा और बढ़ जाएगा और नेक्स टाइम वो नहीं करेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं ले सकते हैं तो मैं चाहूंगा उन लोग को निकालना है और आइंदा बच्चों के एगेंस्ट में प्लास 8 के छोटे-छोटे बच्चे आप लोग लेने वाले हैं नहीं उनको थोड़ा सा अपना अथोर्टी अपना जो पावर दिखाना चीए इसकुल में SMC होता है इसकुल मैनेजिंग कमिटी उन से हेल्प लेना चीए वे जानते हैं कौन बच्चे बदमा से कौन बच्चे क्या करते हैं तो मुझे बहुत काफी वेचार हुआ है मैं चाहूंगा कि चांगलंग डिस्ट्रिक के डिसी सर हमारे यहां के बदमसा के डिसी सर काइंडली इसमें थोड़ा सा नजर करें और इसको जो है नियाए मिले बच्चों को इतना ही मैं कहना चाहूंगा थैंक्यू